अलो आफिवान वेलकम टू दा थ्रोटल कस्टम्स हीरो स्प्रिंट हॉलर एक 26T यानि 26 इंच साइकल है जो की डबल डिस्क ब्रेक के साथ आती है तो आप यहां पर साइकल के डिस्क ब्रेक का क्लोज यू देख सकते हैं साइकल दो गेर वेरियेशन के साथ आती है फर्स्ट है 21 स्पीड गेर और दूसरा वेरियेशन आता है सिंगल स्पीड गेर या फिर बोल सकते हैं विदाउट गेर आप सीट देख सकते हैं काफी सॉफ्ट सीट रहती है एरो की पी यू कोटिंग के साथ आती है सीट फ्रेम इसक cycle एकदम perfect है? Key features of hero sprint hauler, यह cycle 13 साल या उससे उपर के व्यक्ति के लिए बनाई गई है, cycle दो variation में आती है, पहला variation है 21 gear के साथ और दूसरा variation है without gear के साथ, cycle में front और rear दोनों ही disk brake दिये गए हैं, जो की एक साल तक काफी अच्छी working देते हैं, cycle का frame mild steel hard tail frame है, साइकल में स्रिफ फ्रंट सस्पेंशन दिये गए हैं और साइकल के टायर का साइज 26T है यानि 26 इंचेज है और फ्रेम साइज 17 इंचेज है आगे बढ़ते हैं हीरो स्प्रिंट हॉलर ब्लैक और औरेंज कलर में आती है साइकल में मडगाड लगा हुआ नहीं आता ये आपको एसेसरी के साथ लगवाना पड़ता है साइकल में गेर्स शिमानो कमपनी के लगाए गए हैं साइकल का वील बॉन्ट रेंचर कमपनी का है जो कि एक काफी अच्छा टायर है डायमेंशन की बात कर लेते हैं साइकल की वीड़ 142 cm है हाइट 68 cm है और डेप्थ 26 cm है साइकल की वारंटी 6 मन्थ की आती है जिसमें की फ्रेम और फॉर्क की वारंटी 2 साल की होती है और टायर और ट्यूब की वारंटी 6 मन्थ की होती है बाकी सारे component की warranty 1 year की होती है और hero एक well known brand है चलिए तो बढ़ते हैं cycle के price की तरफ hero sprint hauler का 21 speed gear का variant आपको 9500 से 12000 के बीच में मिल सकता है और single speed gear का variant आपको 9000 से 11000 के बीच में मिल सकता है cycle का price city to city और website to website vary गरता है city में transportation cost लग जाता है इसलिए किसी किसी city में price ज़्यादा high होते है हलो अबरीबन वेलकम टू दा थ्रोटल कस्टम तो आज हम hero sprint month के price, color, cycle की specification और उसके components को discuss करने जा रहे हैं तो आप देख सकते हैं hero company की ये एक बहुत beautiful cycle है और पूरे sporty look में ये आती है तो चलिए आगे बढ़ते हैं double disc brake की तरफ cycle में double disc brake दिये गए हैं और brake lever का material steel है cycle के disc brake की quality काफी अच्छी है ये आप front disc brakes देख रहे हैं मैं इस cycle को लगबग एक साल से use कर रहा हूँ और मुझे इन disc brakes को use करते हुए जादा problem नहीं आई है ये आप देख सकते हैं back tire का disc brake है आगे बढ़ते हैं gear and handle की तरफ cycle में used करे गए gear Shimano company के हैं जो की on an average एक अच्छी company मानी जाती है यहाँ पर हमारी cycle में 6-7 speed gears यूज किये गए हैं hero sprint mong gears के 3 variation में आती है first variation जिसमें 21 speed gears होते हैं second variation जिसमें 6 या 7 speed gears होते हैं और third variation जो आता है उसमें कोई gears नहीं होते हैं उसका price कम होता है seat के बारे में बात कर लेते हैं तो इसमें easily adjustable seat use की जाती है जिसको आप easily up and down कर सकते हैं आप यहाँ देख सकते हैं seat का lever दिया गया है आगे बढ़ते हैं fat tires और rim के बारे में cycle में fat tires यूज किये जाते हैं जिनकी width 2.35 से लेकर 3 inches तक रहती है और यह cycle के sporty look को और भी बढ़ाते हैं suspension की बात कर लेते हैं cycle में 80 mm front suspension दिये जाते हैं जो लगबग 1 साल तक अच्छी service provide करते हैं आशा करता हूँ यह information आपको अच्छी लग रही होगी तो हमारे channel को subscribe करें और bell icon को press करें आगे बढ़ते हैं cycle के price के तरफ और price के बाद आपको cycle के detailed specifications भी बताए जाएंगे तो बने रही है hero sprint monk के इस detailed वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं So let us discuss the price of hero sprint monk cycle का price 8500 से लेकर 13,000 तक रहता है hero sprint monk cycle के दो version आते हैं पहला जो की without gear आता है और दूसरा जो की 21 gears के साथ आता है तो अगर आप 21 speed gears cycle चूज करते हैं तो वो comparatively 3500 रुपीज महंगी रहेगी without gear cycle से cycle का price website to website और city to city vary करता है तो हो सकता है ये cycle आपकी city में थोड़ी महंगी मिल रही हो as compared to other cities let us discuss some specification of hero sprint monk cycle 21 speed gears और without speed gears भी आती है cycle का size 26T है यानि 26 inches है और tire की width 2.35 inches है hero sprint monk दो color में available है green और orange चलिए आगे वड़ते हैं cycle का rim alloy double wall है और cycle की seat PU coating के साथ आती है तो ये आपको accessories के साथ इसमें लगवाना पड़ता है जो की काफी sporty look देता है cycle में 80mm front suspension दिये गए हैं जो की एक साल तक काफी अच्छी service देते हैं sprint monk का frame sporty look hard tail frame है और इस cycle में आपको bushless chain provide की जाती है जिससे की riding काफी smooth हो जाती है और ये chain काफी durable होती है अब बात कर लेते हैं speed gears की तो ये cycle दो variants में आती है पहला variant जिसमें 21 speed gears होते हैं और दूसरा variant जिसमें gears नहीं होते हैं अगर आप ज़्यादा cycling करना चाहते हैं तो 21 speed gears को prefer कीजिए cycle में double disc brakes हैं यानि front और back दोनों जगा disc brake दिये गए है press the bell icon to never miss an update from the throttle customs